हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
शास्त्री नगर रेलवे अंडरब्रिज से बड़ी मुसीबतें बाड़मेर। बाड़मेर शहर में आमजन की समस्या को देखते हुए बनाया गया शास्त्री नगर रेलवे अंडरब्रिज आमजन की समस्याओं को तो कम नहीं कर पाया, लेकिन इस अंडरब्रिज की वजह से आमजन की समस्या बढ़ जरूर गई है। अंडरब्रिज बनाने के बाद पूर्व में जिस रेलवे फाटक के जरिए आवागमन होता था, उसे रेलवे ने पूरी तरह से बंद कर दिया है, जिससे यातायात का सारा भार अंडरब्रिज तक जाने वाले रास्ते में सकरी गलियों में होकर गुजरता है, जिससे कि दिन में कई मर्तबा जाम लग जाता है। कई मर्तबा तो एम्बुलेंस और स्कूल बस घंटों तक जाम में फंसी हुई रहती है। वहीं स्थानीय लोगों को भी इस वजह से भारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। इस परेशानी को देखते हुए आमजन रेलवे फाटक को फिर से शुरू करने की मांग कर रहे हैं। आमजन का कहना है कि रेलवे अंडरब्रिज से समस्या हल होने की बजाय ज्यादा बढ़ गई है। रेलवे ने पूर्व में बनाए फाटक को पूरी तरह बंद कर दिया, जिससे कि सारा यातायात का दबाव अंडरब्रिज पर पड़ रहा है। कई घंटों तक जाम रहता है और शहर में लोग काफी परेशान हैं। आमजन की मांग है कि इस फाटक को फिर से खोला जाए ताकि यातायात का दबाव अंडरब्रिज पर कम पड़े और बार-बार जाम लगने की स्थिति से छुटकारा मिले। गौरतलब है कि शहर में कई सालों से शास्त्री नगर फाटक पर जाम लगने की समस्या से शहर की आधी आबादी परेशान थी। रेलों की आवाजाही एवं शटिंग के दौरान कई मर्तबा फाटक बंद रहता था, जिससे काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता था। आमजन की समस्या को देखते हुए सार्वजनिक निर्माण विभाग ने तीन करोड़ की लागत से अंडरब्रिज का निर्माण करवाया है। बीते दिनों इसका लोकार्पण कर आमजन के लिए खोल दिया गया था। इस अंडरब्रिज का निर्माण होने से ये उम्मीद जताई जा रही थी कि शहर की आधी आबादी को बार-बार ट्रैफिक जाम की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा, लेकिन इस अंडरब्रिज का निर्माण होने के बाद आमजन की समस्या हल होने की बजाय और ज्यादा बढ़ गई है। जागरूक टीवी के लिए बाड़मेर से ठाकरा राम मेघवाल की रिपोर्ट।